इस वीडियो में हम एक important theorem डिसकस करने जा रहा है वो है question है ये if two tangents are drawn to a circle from a point outside it एक circle के जिसका center माल लेते हैं ए है उसके outside में एक point है माल लेजे पी उससे दो टेंजेंट रहा किया जा है if two tangents are drawn to a circle from a point outside it then the line segment joining the point of contact then the line segment वो line segment जो point of contact point of contact काउन सा है जो circle और tangent की बीच में बनने वाला point of contact है point circle और tangent कोई भी circle किसी भी tangent को किसी एक ही point पे cut करता है तो circle और tangent को cut करने वालों two point of contact होगा इस tangent के लिए a माल लेते हैं एक इस tangent के लिए b equal होगा मिंस यहाँ पे आप देख सकते है डाइग्राम में पी ए और पी बी इकवाल होगा यह प्रूफ करना है अन्दे सब्टेंट इकवाल एंगल अट्टा सेंटर और यह भी प्रूफ करना है कि वह दूनों लाइन जो है अग्रोफ इस तरियर पॉंट अलजा है इसलिए पॉंट जो को सेंटर पे सेंगल बनाता है मिंस पी ओ ए और पी ओ बी इकवाल है यह चीज़ प्रूफ करना होगा तो गिवन इसलिए गिवन वाला पाट तू बता है गिवन पी बी अपॉंट आउटसाइट दा सर्कल टेंटर पी एक प्उंट है जो जो हमने अजुंग किया है उसको यहा लिखिए के P A और P B दो tangent है, sorry, P Q और P S दो tangent है, और point of contact, circle और tangent की बिए में, वो A और B है, वो सारी बात ही आए, वो, from the point P to tangents P Q and P S are drawn, A and B are point of contact, between the tangent and the radius, P Q P Q और P S respectively, P Q और P S के लिए जो है, दो point of contact, A और B है, और P A and P B makes angle, P A और P B center पर जाएगा बनाता है, center पर अंगल बनाता है, कौन सा, P O A और P O B, वो दोनो angle है, P O A and P O, R T P, required to prove, प्रूव क्या करना है हमें, एक पार्ट यह प्रूव करना है, कि outside point से point of contact का जो length है, यानि P A और P B, यह equal होगा, और दूसरा चीदा को prove यह करना है, कि वो equal angle बनाता है, center पर, दो angle center बना रहा है, P O A, center पर एक angle यह है, center पर दूसरा angle है, P O B, यह दोनो angle equal होगा, यह बाधने में prove करना है, next, इसमें construction नहीं है, इसमें next part है, prove, रूफ में हम क्या करेंगे, हम दो triangles लेक करेंगे, जो दो triangle हम पो दिकरा है, that is P A O, और दूसरा, P O B, इन, triangles, इन, triangles, कौन कौन सा, P O A, आड, दूसरा triangle कौन सा है, P O B, P O A और P O B, जो दो triangle है, उन दोनों triangle में, P O, common side है, P O is common side, P O दोनों triangle में हैं मजूद है, दूसरा, O A radius है, और O B, भी radius है, O A, and O B, R radius, O A, and O B, R radius, of, circle, O A, and O B, R radius, of, circle, P A, and, P B, are, P A, and, P B, are, tangents, P A और P B, tangents है, O A, and, O B, are, radius, O A, and O B, are, radius, on, point of contents, P A, and P B, tangent है, और O A, and O B, अगर radius है, तो इससे पहले एक थिर्म में प्रूव हो चुका है, कि O A, जो अगर radius है, वो perpendicular होगा, P B, tangent पे, जहने के, P A पे, और उसी तरीके से, O B, B perpendicular होगा, tangent, P B, अगर, O A, radius दो है, को tangent के पर perpendicular होता है, यह थिर्म होगर आपको समझना है, तो इसका link description में दी आवा है, आपको आज सुझा करके उस वीडियो को देख सकते हैं, इस फिर्म को समझने के लिए, यह वाला पार्ट समझने के लिए आपको वीडियो देखना जरूरी है, अब हम क्याल करेंगे, हम दो ट्राइंगल सेलेक्ट करेंगे, इन ट्राइंगल, क पोब में, तो पी ए, ओ, दो ट्राइंगल सेलेक्ट करेंगे, इन ट्राइंगल पी ए, ओ, अद दूसरा ट्राइंगल, पी बी ओ, इन दोनो ट्राइंगल में, सबसे फ़हला साइड, ओपी इस कमन साइड, ओपी जो है, वो कमन साथ ही, ओपी, कमन साइड ही, नेक्स्ट, दूसरा, ओ ए, ओ ए, एकव़ल टू, ओबी होगा, क्यो एकवाल होगा, क्यों एकवल होगा, क्यों यकवल होगा, क्योंके, रेडिया इंगल काफी आज़ेंगे, इन कर्षा। तो दूनों ट्राइंगॉल को गंगुरूएंट प्रूफ करना है तो यह जो पी ए ओ पे बनने वाला जो आंगल है पी ए ओ और पी ओ जो आंगल है वापस में एकॉल होगा आट बेस्क लिए दूनों 90 डिग्री है क्यों कि दूनों राइट एंगल है क्योंकि ओ ए जो है वो प प्रफेंगूल है विए प्रफेंडीकुलार है पी बी पे रम पर पर प्रफिय ए प्रिए और पी पी बीओ टों आपस्के यह दूनों इयुक्वाल टू 9 डिग्री यह आइट अंगल है ट्राइंगल पाच ग्रेंगल यह कंगूरेंट होगा ट्राइंगल पी पी ओक्साद और रूल क्या होगा यहां पर चुक्छ राइट एंगल है राइट एंगल है इसके बाइसे यह तरह से एक्वाल है तो जो भी कॉर्सपॉंडिंग साइट्स होगे यानि एक जैसे जो साइट्स है वह एक्वाल हो यानि पी ए और पीबी क्यों क्योंकि यह कॉर्सपॉंडिंग साइट है क्यों क्योंकि यह कॉर्सपॉंडिंग साइट है क्योंकि यह कॉर्सपॉंडिंग साइट्स है और एंगल्स भी इक्वाल होंगे कौन-कौन सा एंगल पी ए ओ इक्वाल होगा एंगल पी बी ओ के साथ क्यों क्योंकि यह कॉर्स only angles maybe you want to end with it up with your own so much we are gonna thanks a lot